नमस्कार दोस्तों, ये आज की जो वीडियो मैं काफ़ी लंबे समय के गैप के बाद मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक मन में बात आती है कि जैसे हम बहुत दिनों से एक वीडियो बनाते हैं और आप लोग उसको शेयर और सब्सक्राइब नहीं करते। चैनल को कम से कम सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग वीडियो देखने के बाद में तो हमें एक मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए, और साथ ही साथ साथ आप लोगों का वीडियो को शेयर करने से कहीं ना कहीं मुझे एक एक ये मन में आइडिया आता है कि आप लोग अगर वीडियो को देख रहे हैं और वीडियो को शेयर कर रहे हैं तो मुझे ऐसे अच्छे अच्छे कंटेंट पे वीडियो डालते रहना चाहिए। देखो यार, मेरा कोई बहुत ज़्यादा इंटेंशन नहीं है कि मैं आप लोगों को, आपको बहुत ज़्यादा पेड करूँ, मतलब पेड प्रोडक्ट के बारे में मैं बताऊँ या ऐसा कुछ करूँ। मैं वही चीज़ें रॉ वीडियो डाल के आप लोगों को दिखाता हूँ जो कि आप लोगों के लिए ज़रूरी है। बाय the way, मैं आज एक वीडियो लेकर के आया हूँ, डिटेल फुल वीडियो मेरी होती है और उस वीडियो में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कार की एसी की कूलिंग के बारे में। आपने देखा होगा बहुत सारी गाड़ियों की क्या होता है, गर्मियों के सीज़न में एसी का फ़्लो जो होता है वो बहुत कम हो जाता है। और एसी का फ़्लो कम होने के पीछे कारण क्या होता है, वो कारण ये होता है, देखो कि जैसे कि आदमी की अपनी गाड़ी होती है, कोई भी गाड़ी हर आदमी की होती है। आदमी चाहे चार लाख रुपए की गाड़ी ले ले आज अल्टो से, चाहे वो गाड़ी ले ले चालीस लाख रुपए की, हर आदमी की अपनी एक गाड़ी और उसकी गाड़ी का सबसे जो यूज़फुल फीचर आज के इस दुनिया में है वो है एसी। बिना एसी की जल्दी गाड़ी को चलाना नहीं चाहता, लेकिन एक सबसे समस्या जो हमारे सामने आती है कि गाड़ी जैसे दो साल, तीन साल, चार साल पुरानी होती है या कभी-कभी डेढ़ साल में ही अगर आपकी गाड़ी बहुत ज़्यादा डस्टी एरिया में चलती है जहाँ पे डस्ट बहुत ज़्यादा होता है, तो वहाँ पे एक प्रॉब्लम आपको दिखाई पड़ेगी। क्या दिखाई पड़ेगी कि आपके जो एसी का फ्लो होता है ना, वो बहुत ज़्यादा कहते हैं कम हो जाता है। और उसका कारण होता है, वो होता है कि आपकी गाड़ी में अंदर डस्टिंग कितना है। हमेशा अपनी गाड़ी को नीट एंड क्लीन रखना चाहिए, अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से, खासकर अंदर से ज़्यादातर, क्योंकि आपके अंदर जो पैरों से गर्मी गंदगी आती है वो सारी की सारी गंदगी आपके एसी फ़िल्टर में जाकर के बैठ जाती है। कुछ गाड़ियों में एसी फ़िल्टर लगा होता है, वो बिल्कुल पतला सा, यहाँ पर आप देखेंगे हर गाड़ी में इस जगह पे एसी फ़िल्टर लगा होता है। ये जो आप चैम्बर देख रहे हैं, यहीं पे एसी फ़िल्टर इसी में लगा होता है। हर गाड़ी का अपना एसी फ़िल्टर इसी जगह पे, ये देखिए ऐसे लगा होता है। तो ये जो एसी फ़िल्टर होता है, इसका अपना काम होता है कि आपके यहाँ पे आने वाली गंदगी को साइड बाय साइड आपका सोक उसको ले लेता है और लेने के बाद में आपको प्योर हवा हवा देता है। लेकिन क्या होता है कि कुछ गाड़ियों का एसी फ़िल्टर जो होता है वो एयर फ़िल्टर के तरीके से होता है, पेपर बेस्ड। तो वो पेपर बेस्ड इतना ज़्यादा उसमें कहते हैं ना लाइंस होती हैं कि उससे डस्ट उस पार नहीं जा पाती और बहुत ज़्यादा क्लीन करता है हवा को। लेकिन कुछ गाड़ियों में मॉस्किटो नेट की तरीके से जो मच्छरदानी आती है उस तरीके से दिया होता है, लेकिन फिर भी होता क्या है कि फ़िल्टर तो फ़िल्टर है, वो कुछ दिन बाद गंदा होगा। आप कंपनी को सर्विस कराने के लिए साल में एक बार ले जाते हैं, मान लीजिए उन्होंने देखा उस समय ज़्यादा गंदा आपका एसी फ़िल्टर नहीं रहा, तो वो उसको क्लीन करके फिर से लगा देंगे, बदलेंगे नहीं अगर वो पेपर बेस्ड है तो। और बाद में छः महीने बाद या चार महीने बाद अगर आपका या दो महीने बाद आपका अगर वो बहुत ज़्यादा गंदा हो गया तो क्या होता है कि वो आपकी डस्टिंग लेना शुरू कर देता है, सीधे डस्टिंग आपकी एसी के जो वर्किंग सिस्टम होते हैं उसमें चले जाते हैं। अब एसी को काम करने के लिए एक बार दिखा देता हूँ एसी का फ्लो कैसे होना चाहिए। ये सामने रखा हुआ, ये देखिए मेरा एक हाथ में मैंने एक बैंड बांधा हुआ है तो ये उड़ रहा है। आपका जो बाल होता है हेयर का, मतलब सर का जो बाल है, हेयर्स हैं, ये उड़ते हुए महसूस होने चाहिए। आपको लगना चाहिए कि आपके चेहरे पे फुल करने पर आपका जो फ्लो होता है वो एसी का बहुत ज़्यादा होता है। और आप इस आवाज़ को सुन भी सकते होंगे कि कितना तेज़ ये अब ये आपकी एयर फ्लो इस समय आ रही है। बस ऐसे ही आपकी फ्लो आनी चाहिए। लेकिन कुछ दिन बाद आप क्या देखेंगे कि कुछ दिन के बाद में आपका ये एसी का फ्लो धीरे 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 कम होने लगता है। उसको कैसे सॉल्व करें? आप इसको क्या करते हैं कि आप जैसे ही आपका एसी का फ्लो कम होता है, गर्मियों के सीजन में आप देखते हैं एसी चेकअप कैंप और कंपनियां तरह तरह का ऐसे कैंप लगाती हैं। आप वहां पे गाड़ी लेके जाते हो, वो फ्री चेकअप तो कर देते हैं, लेकिन प्रॉब्लम का सोल्यूशन थोड़े करेंगे। उन्होंने चेकअप कर लिया, अब चेकअप का पैसा आपसे नहीं लिया, उन्होंने बता दिया आपकी गाड़ी में ये ये ऐसे ऐसी दिक्कत है। दिक्कत क्या बताते हैं कि आपका जो अंदर का, देखिए कूलिंग करने के लिए गाड़ी में तीन चीज़ें होती हैं। एक तो सबसे पहले आपका एसी के पास में कम आपका जो रेडिएटर लगा होता है उसमें एक फ़ैन होता है, सबने देखा होगा, मैं भी आपको दिखा दूंगा। एसी में रेडिएटर फ़ैन लगा होता है और रेडिएटर फ़ैन कैसे होता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, उसका क्या काम होता है, कैसे होता है। ये देखिए, ये होता है एसी का रेडिएटर फ़ैन, ठीक है। ये इंजन की कूलिंग को भी मैनेज करता है और उसके साथ साथ अगर ये फ़ैन आपका नहीं चल रहा है तो आपकी गाड़ी की एसी नहीं चलेगी। अगर कभी आपको ऐसा लग रहा हो कि आपकी गाड़ी ठंडी हवा नहीं फेंक रही है और आपका जो एयर है वो एयर चल रहा है, मतलब आपका ब्लोअर चल रहा है, लेकिन आपका ठंडी हवा गाड़ी नहीं फेंक रही, तो उतर के सबसे पहले ये देखिएगा कि एसी चला करके कि क्या आपका ये फ़ैन चल रहा है नहीं चल रहा है। अगर ये फ़ैन चल रहा है और उसके बावजूद कूलिंग नहीं आ रही है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं गैस की दिक्कत है या कोई भी आपकी मेजर दिक्कत आ गई। अब ये एक चीज़ होता है जिसको हम लोग ये ये बोलते हैं रेडिएटर। ये रेडिएटर ज़रूरी होता है जो आपकी गाड़ी का कूलिंग मेंटेन करता है। दूसरी चीज़ मैं बताता हूँ, दूसरी चीज़ आप देखिए, ये नीचे लगा होता है, इसको हम इवेपोरेटर बोलते हैं। अलग अलग कंपनियां अलग अलग नाम देती हैं इसको। नीचे ये इवेपोरेटर होता है, हर गाड़ी में नीचे कहीं पे उसी रेडिएटर के बगल में ये दिया होता है। और आपने सुना भी होगा कि लोग कहते हैं जब कार वॉश कराओ तो नीचे रेडिएटर पर पानी डलवा लेना चाहिए। जैसे देखिए आपका रेडिएटर है ना, इस पर पानी डलवा लेना चाहिए क्योंकि इसमें जो गंदगी होती है वो बाहर निकल जाती है, ठीक है। और तीसरी चीज़ मैं बताता हूँ, और जो तीसरी चीज़ होती है वो होती है आपकी हर गाड़ी में, वो आप यहाँ से देखेंगे, आप इस पे से ध्यान देंगे तो इस साइड भी अंदर की ओर लगा रहता है एक कूलिंग सिस्टम, जो जैसे आप एसी के पीछे देखते हो ना, विंडो एसी के पीछे जैसे आपने रेडिएटर में देखा फिन्स बनी होती है, ऐसे ही एक छोटा सा एसी के पीछे यहाँ पे आपका लगा होता है, ये फिन्स होती हैं, इनका काम शायद आप देख ना पा रहे हो, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये अंदर अंदर ही लगा होता है इस साइड में, और दोनों साइड से आपका लगा रहता है। ये दोनों साइड में लगा होता है, इधर ड्राइवर साइड में भी जहाँ से आपकी एसी का हवा आती है, और उधर लेफ्ट साइड में भी। My dear, मैं आप लोगों को एक चीज़ जल्दी जल्दी ये बता देना चाहता हूँ कि देखिए होता क्या है कि जब आप कभी भी वो आपकी एयर फ्लो कम कर देता है तो कंपनियाँ, कंपनी के पास में जब आप जाते हो तो सर्विस सेंटर वाले आपको बोलते हैं कि आपका पूरा डैशबोर्ड उतारना पड़ेगा। पूरा डैशबोर्ड उतारने के बाद में फिर वो एक पॉइंट होता है जो आपका एसी के बाहर के रेडिएटर, इवेपोरेटर और उसके बाद में यहाँ पे जो कूलिंग सिस्टम होता है, इसके साथ एक पूरी चैनल पाइप जुड़ी होती है। और फिर वहाँ यहाँ से ये जो नीचे यहाँ पे लगा होता है इस जगह पे, यहाँ से ये ठंडी हवा करके आपको एयर फ्लो से इस पे से भेजता है, ये जो इसमें से होता है, यही काम उसका होता है। और वो हवा जो इनटेक होता है, मतलब यहाँ से तो आपको ठंडी हवा आएगी, लेकिन यहीं से हवा नीचे साइड से जा करके फिर वो गर्म हवा ले करके फिर से पूरी कूलिंग करके फिर से यहाँ से आपको भेज देता है। यही इसका चैनल होता है। तो जब आप किसी सर्विस सेंटर पे जाओगे तो क्या करेंगे, डैशबोर्ड उतारेंगे और उतारने के बाद में आपसे कहेंगे कि हम इसका पूरा काम करेंगे। अब आपसे डैशबोर्ड पूरा खोलने का चार्ज लिया जाएगा। ध्यान रखिएगा, डैशबोर्ड पूरा खोलने का चार्ज लिया जाएगा, चूंकि ये गंदा पार्ट है, मतलब ये डस्टिंग, ये डस्टिंग के कारण हुआ है। दूसरी चीज़, ये टीयर एंड वियर में आता है, इसलिए ना ही तो ये वारंटी में कवर होगा, ना आपकी एक्सटेंडेड वारंटी में कवर होगा। अगर आपका एसी का फ्लो कम हो गया, हाँ एक चीज़ होता है इसमें, उसमें कुछ ऑयल होते हैं, एसी कूलिंग ऑयल होता है, तो वो ऑयल अगर आपका बह जाता है या वो रेडिएटर किसी तरीके से लीक हो जाता है तो आप वारंटी क्लेम करते हो। जब ये आपका डैशबोर्ड पूरा उतरेगा, उतरने के बाद में उसको खोल के चेक किया जाएगा, उसमें वो फिर से पानी भरा जाएगा और उसका देखा जाएगा कहीं उसमें बबल्स तो नहीं आ रहे हैं। अगर वो बबल आ रहे होंगे तो आपका फिर वो लीक हो जाएगा, और लीक होने पर क्या होता है कि आपकी एसी की हवा रुकेगी ही नहीं। एसी का हवा मतलब एसी गैस, वो रुकेगी नहीं। वो एसी अगर लीक, वो अगर चैम्बर आपका लीक होगा तो कहीं ना कहीं आपका एसी का जो गैस है वो कम होने लगेगा, फिर आपको ठंडी कम लगेगी। और आपकी अगर गाड़ी नई है, बहुत पुरानी नहीं है, तो 100-150 ग्राम में आपकी गैस अगर आपकी गाड़ी में है तो आपकी पूरा काम करेगा। कंप्रेसर तो आप देखे ही होंगे एसी का, वो कंप्रेसर आपका ठंडी हवा 100-150 ग्राम में पूरी गाड़ी की कूलिंग करना शुरू कर देगा। जरूरी नहीं है कि आपकी गाड़ी में 300 ग्राम गैस हो तभी आपकी गाड़ी कूलिंग करेगी, लेकिन AC का फ्लो कम है और इस वजह से आपकी गाड़ी में आपको ठंडक नहीं लगेगी, चाहे जितना आप AC गैस भरवा लोगे। उस समय आपकी AC के AC को ये जो यहाँ पे नीचे कॉइल लगा होता है, इसको क्लीन करना जरूरी होता है। तो दो रास्ते आपके पास होते हैं, आप या तो इसको लेके उतरवाओ, पूरा डैशबोर्ड उतारोगे, ढाई से तीन हजार रुपए चार्ज लेते हैं अलग अलग कंपनी वाले। टाटा में चार्ज ढाई हजार रुपए का है, आप इसको दोगे, उसके बाद में आप यहाँ से पूरा उतारोगे, वो जो पार्ट वहां पे कूलिंग कॉइल लगा होता है वो साढ़े चार, चार हजार छह सौ या चार हजार चार सौ कुछ रुपए का है। मतलब आप एक अप्रॉक्स राउंड फिगर ले लीजिए साढ़े चार हजार रुपए और प्लस ढाई हजार रुपए, सात हजार रुपए आप खाली इसको दे, दे, क्लीन कराने के लिए दे दोगे। बहुत आप डिस्काउंट के बारे में बात करोगे तो हजार पाँच सौ रुपए वो डिस्काउंट दे देंगे लेबर पे, लेकिन उसका अप्रॉक्सीमेटली चार्ज ही वही है, क्योंकि पूरा डैशबोर्ड क्लीन किया उतारा जाता है। तो ये प्रॉब्लम आपके सामने है और एक से दो दिन लगेगा आपकी गाड़ी को रिपेयर करने में, आपको उतने दिन के लिए गाड़ी हाल्ट कराना पड़ेगा, क्योंकि पूरा डैशबोर्ड उतारना, फिर उसको जोड़ना, फिर क्लीन करना, फिर वही करना। दूसरी चीज <coughs> मैं आपको <coughs> माफ करिएगा, मैं आपको एक चीज इसका दूसरा रास्ता बताता हूं, आप क्या कैसे इसको बजट में बड़े आसानी से काम कर सकते हैं। इसके लिए बड़ा अच्छा तरीका आपके पास में है कि आप सुने होंगे, आप कोई भी एक AC क्लीनर ले लीजिए। आजकल ऑनलाइन शॉपिंग में और बहुत सारी जो इंटीरियर क्लीनिंग करते हैं, सर्विस सेंटर पे आपने देखा होगा 3M वाले हैं, रुथ वाले हैं, अलग अलग कंपनी वाले कार क्लीनिंग का, इंटीरियर क्लीनिंग का एक प्रोसेस चलाते हैं। उसमें वो क्या करते हैं, इसके जो डैशबोर्ड डैशबोर्ड होते हैं, ये सारे डैशबोर्ड बिल्कुल नीट एंड क्लीन करते हैं। अब गाड़ी आपकी तीन साल पुरानी हो, चार साल पुरानी हो, आप अगर उसको रेगुलर कराते रहोगे छः महीने, छः महीने साल भर में एक बार, अगर बहुत ज़्यादा डस्ट एरिया में नहीं है तो आपका साल भर में आठ महीने में एक बार, और लेकिन मेरी रिकमेंडेशन है छः महीने में आपका हज़ार बारह सौ रुपये लगता है इंटीरियर क्लीनिंग का, अलग अलग साइज के हिसाब से अलग अलग गाड़ियों का चार्ज है। लेकिन आपकी ये गाड़ी बिल्कुल neat and clean, dashboard polish पूरा सब बिल्कुल नीट एंड क्लीन करके देंगे। जो दाग वाग छत वत पे होते हैं वो सारी चीजें आपकी बिल्कुल स्पॉट सब कुछ क्लीन हो जाएगा। वो अलग अलग कंपनी, उसी में एक प्रोडक्ट आता है आपका, आता है वो है 3M का AC, ये जो AC फॉर्म क्लीनर आता है, AC फॉर्म आता है। आप क्या करेंगे कि उसको जब आप इसमें डायरेक्टली डाल करके आप स्प्रे कर देंगे। एक लिक्विड बेस्ड आता है, उसको मत लीजिएगा। रुथ का आता है, W R U T H उस कंपनी का नाम होता है, वो रुथ का आता है, वो बहुत लिक्विड बेस होता है, डालने के बाद नीचे चला जाता है, पता नहीं चलेगा। जो भी लीजिएगा फॉर्म बेस्ड लीजिएगा, आप इसमें पाइप डाल के जब चारों में आप यहाँ चारों में आप डाल देंगे और स्प्रे करेंगे, तो स्प्रे करने के बाद में वो फॉर्म बन के दो मिनट बाद पूरा सब बाहर निकल आएगा। तो जो डस्टिंग आपकी इसके अंदर होती है, आप देख रहे हो, अभी देखो ये जो क्लीन कराया गया, तो देखो ये छोटे छोटे ये डस्ट पार्टिकल्स आपको दिख रहे होंगे। ये डस्ट पार्टिकल्स क्या करते हैं, ये यही डस्ट पार्टिकल जब नीचे चले जाते हैं तो ये डस्ट पार्टिकल जा, वहां जाने के बाद में आपकी कूलिंग कॉइल को पूरी तरीके से गंदा कर देते हैं, और आप जब उस कूलिंग कॉइल में हाथ लगाओगे तो ऐसे ही कचरा आपके हाथ में लगेगा। तो तरीका इसका ये है कि आप इसको क्लीन करते रहो।
छः महीने में एक बार आपको कर लेना चाहिए। ये मैं लास्ट लाइन बता रहा हूँ कि छः महीने में अगर आप गर्मी के सीज़न में लगातार एसी चला रहे हो तो आप छः महीने में एक बार इसको करा लीजिए। कोई भी कंपनी वाला तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये लेता है इसको स्प्रे करने का, या आप वो स्प्रे ही खुद साढ़े तीन सौ रुपये का आता है, वो तीन से चार बार आपका चल जाएगा, आप क्लीन कर, आप उसको डाल दीजिए, डालने के बाद में ये आपकी गाड़ी और कभी ऐसे स्टेज पे पहुंचेगी ही नहीं। दूसरी चीज मैं बता दूँ, अगर मान लीजिए फिर भी आपकी एसी की कूलिंग कॉइल कूलिंग कम हो गई है, कॉइल बंद हो गया है, तो आप किसी ऐसे टेक्नीशियन के पास में, मिस्त्री के पास में जाइए, मैकेनिक के पास जाइए, जो यहाँ से आपका वो वो साइड में हल्का सा कॉइल खोले, एसी फिल्टर खोल दे। फिल्टर खोलने के बाद में यहीं से वो स्प्रे करेगा उस पर, और स्प्रे करने के बाद में जैसे वो आपको स्प्रे करेगा, स्प्रे करने के बाद में आप जब उसको देखे, अब वो स्प्रे करने के बाद सारी गंदगी को निकाल करके बाहर कर देगा, उसको वो साफ कर देगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, सिर्फ लेफ्ट साइड से जिधर एसी फिल्टर होता है उधर नहीं, इधर राइट साइड से, दोनों साइड से आपको ये काम कराना है। जब ये दोनों साइड से आप काम करा लेंगे तो आप पाएंगे, ये देखिए गंदगी, जब आप पाएंगे कि आपकी गाड़ी बिल्कुल नीट एंड क्लीन उस समय हो चुकी है। और आप एसी का जैसे ही ये फ्लो ऑन करेंगे, आप देखेंगे कि फ्लो बहुत तेज हो गया। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा अगर आप दोनों साइड से वो अपना कूलिंग कॉइल क्लियर कर ले। एक साइड से अगर आपने कराया तो आपका जो कूलिंग कॉइल है वो चोक हो जाएगा एक साइड से, और उसके बाद में वो लीक कर जाएगा, तो आपका साढ़े चार हज़ार रुपये का चेंजिंग ही कराना पड़ेगा, उसकी रिपेयरिंग का कोई चार्ज नहीं है, तो कोई चांस नहीं है कि आप इसको रिपेयर कर सकें। तो ये एक छोटी सी वीडियो मैंने आप लोगों को दिया है एसी के कूलिंग मैनेजमेंट के ऊपर। तो आप इतना प्लीज़ करिए कि इस चीज़ को, वीडियो को देखिए और उन लोगों के साथ शेयर करिए जो लोग खासकर पुरानी गाड़ी रखे हैं या नई गाड़ी से अपनी गाड़ी को पुरानी नहीं बनाना चाहते हैं। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, चैनल को लाइक करिएगा। जय हिंद। आज के दिन ये वीडियो मैं डाल रहा हूँ और मैं ऐसी जानकारी वाली वीडियो और रेगुलर कंडीशन पर पोस्ट करता रहूँगा। प्लीज़ आप लोग चैनल को ज़रूर शेयर करिएगा ताकि मैं इस तरह के एक मोटिवेशन में आप लोगों को अच्छी अच्छी वीडियो बना के देता रहूँ। Thank you so much.